नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 26 अक्टूबर 2021। देख लेते हैं Indian Express के फ्रंट पेज की, एक्सप्लेन page की, sports page, economy page, world page, इन सारे पेजेस पे जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उनकी एक हाईलाइट, फिर उसके बाद में हम डिस्कशन करेंगे डिटेल में। सबसे पहली जो न्यूज़ रहेगी वो रहेगी दिशा रावी का जो केस है उसमें टूल किट वाला जो मुद्दा था ना, वो गूगल पे हाईलाइट हुआ था। तो क्वेश्चंस पूछे गए गूगल से, फेसबुक से, इनसे, पर कोई जूम और गूगल पे है ना, पर उनसे रिलेटेड कोई भी अभी तक आंसर नहीं दिया गया है ऑफिशियल्स को। इसके अलावा दूसरा जो मुद्दा जो हम डिस्कस करेंगे वो रहेगा यहाँ पर कि आईपीएल की दो और टीमों का ऑक्शन चल रहा है अभी, जिसमें फाइनल जो बिडिंग हुई है वो लखनऊ के लिए तो हुई है सात हज़ार नब्बे करोड़ रुपए की, और अहमदाबाद के लिए टॉप बिडिंग आई है पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस करोड़ की। ठीक है, तो अभी टोटल एट टीम्स हैं, तो ये दोनों को अगर फाइनल कर दिया जाता है, अभी बिडिंग प्रोसेस हो चुका है फाइनल डे, टॉप बिडिंग ये निकल के आई है। अब वो है कि जैसे ही फाइनल हो जाएगा कि हाँ मतलब एक तरीके से पेमेंट दे दिया जाएगा इनके द्वारा, और नेक्स्ट जो आईपीएल के सीज़न होगी तो टोटल उसमें दस टीम्स उतरेंगी। ठीक है, तो ये प्लान यहाँ पे बताया हुआ है। इसके आगे अगर देखें हम तो यूपी का ये कन्वर्जन लॉ है, उसको लेकर के यूपी गवर्नमेंट ने ये कहा कि हम कम्युनिटी इंटरेस्ट को ज़्यादा मानते हैं बजाय के एक इंडिविजुअल के। कन्वर्जन लॉ आपको पता है, एंटी कन्वर्जन लॉ जिसको बताया था कि भाई एक रिलीजन से दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट करने के लिए अगर किसी को प्रेशराइज़ किया जाता है तो उस केस के लिए। ठीक है, अब प्रेशराइज़ करने को लेकर के भी ज़्यादा फोकस जो है वो माइनॉरिटीज़ पे है, तो इसकी वजह से ये मुद्दा पहुंच गया वहाँ के हाई कोर्ट में। पर हाई कोर्ट में फिर मुद्दा इलाहाबाद हाई कोर्ट के सामने कह दिया कि भाई कम्युनिटी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इंडिविजुअल्स राइट्स के कंपैरिजन में। ठीक है, लॉ का नाम है UP prohibition of unlawful conversion of religion act 2021। ठीक है, तो ये है मुद्दा, बस ज़्यादा कुछ नहीं है इसके आगे। पेज नंबर थ्री पे हम देखेंगे prime minister Narendra Modi ASEAN India summit और साथ में जो आप कह सकते हो ईस्ट एशिया समिट है उसको अटेंड करने के लिए जाएंगे। 28 अक्टूबर से मीटिंग है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी न्यूज़ है। इसके अलावा फेसबुक का जो कल हमने पूरा डिटेल डिस्कशन किया था, ठीक है, न्यूज़ भी देख ली थी, आज सुबह के एडिटोरियल में भी देख लिया था, जिसमें ये था कि फेसबुक जो है वो फेक बुक हो चुकी है और हेट स्पीचेस को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रही है। तो ऐसे में कांग्रेस ने जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के बेसिस पे इन्वेस्टिगेशन की डिमांड की है। ठीक है, इसके आगे सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट्स को ये कहा है कि आप जल्दी से जल्दी स्टॉक लिमिट के लिए नोटिफिकेशन इशू कर दो, जिससे कि एडिबल ऑयल का कोई भी स्टॉक ज़्यादा मेंटेन ना करे, क्योंकि ऑलरेडी महंगा हो रहा है एडिबल ऑयल, और अगर कोई भी स्टॉकिंग करे मतलब ब्लैक मार्केटिंग के लिए कि हाँ भाई अभी एक साथ इकट्ठा करके फिर बाद में बेचेंगे, अभी मतलब प्राइस अच्छी मिल रही है तो स्टॉकिंग कर लेते हैं और दिवाली के टाइम पे और महंगा होगा तेल तो वो उस टाइम पे बेचेंगे अपन तेल को, तो वो स्टॉक लिमिट को इम्पोज करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नहीं कंज्यूमर्स के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि हमें पता है एक सौ अस्सी, एक सौ पचासी बहुत महंगा एडिबल ऑयल बिक रहा है अभी, ठीक है ना। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये स्टॉक लिमिट और ये अपनी तरफ से गाइडलाइंस हैं, ये दी गई department of food and public distribution के द्वारा, ठीक है ना। तो थोड़ा आप ये ध्यान रखें। इसके आगे page नंबर सिक्स में हम देखेंगे रजनीकांत को दादा साहब फाल्के अवार्ड दे दिया गया है इनको, तो इस बारे में थोड़ा सा हम जानने की कोशिश करेंगे। इसके आगे Explained page पे फिर से क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड ही है कि टारगेट्स तो बहुत सेट किए पर हर बार मिस किया, तो कल जो हमने डिस्कशन किया था ना उसी को एक्सटेंड करते हुए कुछ और पॉइंट्स ऐड ऑन करेंगे। इसके अलावा कुछ मोथ्स, कुछ बीटल, इनकी स्पीसीज़ का पता पड़ा है, तो उनका नाम जो है ना वो दिया गया है कोरोना के नाम पर, तो जानेंगे वो कौन कौन सी स्पीसीज़ हैं। इसके आगे यहाँ पर साउथ कोरिया की क्वीन, ठीक है, ह्यो ह्यो वोंग ओके, ठीक है, इनको अभी आप कह सकते हो इनके नाम पे अयोध्या के साथ में क्या कनेक्शन है वो जानेंगे इनके बारे में। इकोनॉमी page पे आज इतना कुछ डिटेल में डिस्कशन करने के लिए कोई इंपॉर्टेंट इतनी न्यूज़ नहीं है जिसको हम बहुत ही ज़्यादा डिटेल में इन डेप्थ स्टडी करें। तो इसके आगे सीधे हम वर्ल्ड page पे चलेंगे। वर्ल्ड page पे वही ग्रीन हाउस गैसेस को लेकर के यूनाइटेड नेशन में जो वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू एम ओ है उनके द्वारा कहा गया है कि हमें बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है कि जितना डैमेज अभी क्लाइमेट की वजह से हो गया है उसको भी अभी भी अगर हम अलर्ट होकर के सही तरीके से काम कर लेना तो बहुत हद तक हम कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, इधर सूडान की बात कर लो, साउथ सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री है ना, वहाँ पर आप देख सकते हो मिलिट्री ने कू कर लिया और प्राइम मिनिस्टर हैमडॉक उसको अरेस्ट भी कर लिया है। तो देखो ये सूडान, साउथ सूडान, ये बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड कंट्रीज़ में से एक है, वर्ल्ड के मोस्ट डिस्टर्ब्ड कंट्रीज़ में, ठीक है ना। इसके अलावा स्पोर्ट्स page पे इन पे एक बार नज़र डाल देंगे तो ये कुछ मुद्दे हैं, इनको चलो डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो टिगोनोप्टेरस कोरोना, ये क्या है। अगर रिसेंटली क्वेश्चन आ जाए ना आपके पास में कि टिगोनोप्टेरस कोरोना अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, ये क्या था, तो ऑप्शन में ये भी दे सकता है कि कोरोना का नया वेरिएंट आ गया। ऐसा कुछ नहीं है, ये बीटल की स्पीसी है जिसको कोरोना वायरस के बाद में नाम दिया गया है। इसके अलावा कुछ इंसेक्ट्स हैं उनको भी कोरोना के नाम पे दिया गया है, जैसे कि P corona virus, A quarantenus, S covida, ये नाम में आप देख सको देख सकते हो। क्वारंटेनस, that means क्वारंटेनस का मतलब क्वारंटाइन से जो वर्ड था ना, क्वारंटीन जो करते थे, मतलब करते हैं कोरोना से बचाने के लिए चौदह दिन का, सात दिन का, वो उस तरीके से पी कोरोना वायरस, इसी तरीके से एस कोविडा, ये इनके नाम दे दिए गए हैं। इनके नाम एक्यूरेटली देख सकते हो। T corona that means trigono Trigonopterus, Trigonopterus corona, तो ये बीटल हो गया, ठीक है। फिर आप लिखो लिखो पी कोरोना वायरस, ये यहाँ पे एक मोथ है। इसी तरीके से ए क्वारंटेनस, ये यहाँ पर मोथ है। एस कोविडा, ये यहाँ पर इंसेक्ट देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। ये अलग अलग कंट्रीज में इनका डिस्कवरी हुई है। तो सबसे पहली बात करें तो इंडोनेशिया का एक आइलैंड है जिसका नाम है सुलावेसी, ठीक है। तो वहाँ पर ये डिस्कवरी हुई है और लगभग 28 न्यू स्पीसीज डिस्कवर हुई है बीटल की, ठीक है ना, जो जिनकी आप साइज़ देखोगे दो से तीन एम एम के लगभग आप कह सकते हो ना। तो उसमें नाम दिया गया है, एक का नाम क्या दिया गया है, ट्रिग्नोप्टेरस कोरोना, ठीक है। ये बीटल इंडोनेशिया से पता पड़ा इसका। इसके अलावा पेंडेमिक के टाइम पे जितना असर आया उसका ये एक सिग्निफिकेंस है, ठीक है, कि कितना असर इस बीमारी ने दिखाया। इसके अलावा कोसोवो एक कंट्री है, वहाँ के साइंटिस्ट ने एक आप कह सकते हो कि एक इम्पोर्टेंट कैडिस फ्लाई, एक मोथ लाइक इंसेक्ट है, उसको नाम दे दिया है पोटामोफिलेक्स कोरोना वायरस, ठीक है। बायोलॉजिकल डेटा जर्नल में ये रिलीज हुआ। एक बायोलो ब्राज़ील में एक वास्प के बारे में पता पड़ा, छः नई स्पीसीज़ के, उनमें एक का नाम दिया गया है हाइमेनोप्टेरा, रिसर्च में ये रिलीज हुआ जिसका नाम है ए क्वारंटीनस। ये ब्राज़ील में इन्वेंट मतलब रिसर्च में पता पड़ा इसका, मतलब इसका डिस्कवरी हुई है, राइट। इसके अलावा आप देख सकते हो इधर मैक्सिको में भी एक वास्प, ये होता है ना डंक मारने वाले जो होती है, मद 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 मद, मद बी की तरह ही होती है ये, राइट, पर ये हाँ शहद नहीं बनाती है ना, हनी नहीं बनाती है वास्प। तो उनकी भी डिस, इसकी डिस्कवरी हुई है मैक्सिको में। मैक्सिको वाले का नाम क्या दिया है, स्टेथेनिक स्टेथेंटिक्स स्टेथेंटिक्स कोविडा, ठीक है, वो भी एक वास्प ही है। तो इस तरीके से अलग अलग कंट्रीज़ में अलग अलग लोकेशन मिली है। अब हम देखेंगे ये कंट्रीज़ कहाँ कहाँ पर लोकेटेड है, इनकी ज्योग्राफिकल लोकेशन को थोड़ा ध्यान से देखते हैं। यहाँ पर आप मैप देख सकते हो इंडोनेशिया का। इधर इसके जो पड़ोसी देश हैं उनकी अगर बात की जाए तो इधर देख सकते हो मलेशिया, मलेशिया इधर भी है और इधर भी है थोड़ा सा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर सिंगापुर है, स्ट्रेट ऑफ मलक्का डिवाइड करती है, मलेशिया सिंगापुर एक तरफ रह जाते हैं और इधर सुमात्रा जो आइलैंड है वो आ जाता है। अच्छा, इंडिया की तरफ अगर देखोगे तो क्लोजेस्ट आइलैंड जो इंडोनेशिया का है that is Sumatra. इसके अलावा जावा आइलैंड यहाँ पर देख सकते हो, कैलीमेंटान यहाँ पे देख सकते हो, सुलावेसी यहाँ पर ये जो कोरोना वायरस के नाम पे जो बीटल का नाम दिया गया ना वो है मलुका, इसीलिए इधर देख सकते हो इरियाना जाया, ठीक है, फ्लोरेस कोमोडो एंड रिंका बाली ये जावा पे है ही, और ईस्ट तिमोर, ये आइलैंड्स हैं इंपॉर्टेंट जो कि इंडोनेशिया आइलैंड्स हैं, ठीक है। इधर इंडियन ओशन देख सकते हो, इंडियन पैसिफिक ओशन, ठीक है, ये पलाऊ हो गया इधर। बाकी और कंट्रीज़ के नाम भी देख सकते हो इधर, Vietnam, Cambodia, Thailand, Philippines, Brunei, okay, Malaysia, Singapore हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं, ओके। और ये डार्विन पॉइंट जो दिखा रखा है ये ऑस्ट्रेलिया में, ये ध्यान रखें आप ये। और पपुआ न्यू गिनी ये इधर दूसरा कंट्री आ गया है, ठीक है। अब दूसरे मैप पे चलते हैं। मैक्सिको के मैप में देखोगे तो नॉर्थ में तो आपको पता है यूएसए है, इधर ईस्ट की तरफ देखोगे तो गल्फ ऑफ मैक्सिको है, और इधर वेस्ट की तरफ देखोगे तो ये है गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया, ठीक है। और मैक्सिको के अगर साउथ ईस्ट की तरफ देखा जाए तो एक कंट्री का नाम तो है जो इसका पड़ोसी देश है ग्वाटेमाला, और दूसरा का बेलीजे, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है ना। और इसके अलावा यहाँ पर मेन जो और लोकेशन मैक्सिको की कैपिटल है मैक्सिको सिटी, जो कि यहाँ पर लोकेटेड है, ओके। तो ये कुछ जगह थी इंपॉर्टेंट, उनके बारे में हमें देखना था, ये देख लिया। अब आगे चलते हैं।
नेक्स्ट अगर कंट्री की बात करें वो है कोसोवो। कोसोवो है, यहाँ पे देख सकते हो ये कंट्री आ गया, मतलब युगोस्लाविया जो पहले अर्स्टवाइल युगोस्लाविया था जिसका फिर बाल्कनाइजेशन हुआ, टूट गया था ना, उसकी उसके बाद में ये छोटा कंट्री निकल के आया था कोसोवो। यहाँ पर भी कोरोना वायरस के नाम पे एक आप कह सकते हो इंसेक्ट का, वास्प का नाम दिया गया है, ठीक है ना। और बाकी ये यूरोप का मैप आपके सामने, इसको थोड़ा ध्यान से देख लें आप, मैं आपके सामने इसको छोड़ रहा हूँ जूम करके कि किस कंट्री की कहाँ बाउंड्री कनेक्ट हो रही है, ठीक है, कौन कौन से कंट्रीज़ हैं मेनली, ये चीज़ें आप ज़रूर देखोगे, बड़ी इंपॉर्टेंट मैप है ये, क्वेश्चन बन सकते हैं क्योंकि आजकल ग्रीस के साथ इंडिया की रिलेशनशिप अच्छी बन रही है ना, इसलिए। चलें आगे। फिर नेक्स्ट है ब्राज़ील का मैप। ब्राज़ील के मैप में आप देख सकते हो जो भी इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं। इधर तो देखो अटलांटिक ओशन आ गया, ठीक है, इधर देखोगे फ्रेंच गिनिया या Suriname, Guyana, Venezuela, Colombia, Peru, और इधर देखो इक्वेडोर की बॉर्डर इसके साथ शेयर नहीं होती है, थोड़ा ध्यान रखें आप, बोलीविया, फिर पैराग्वे, और नीचे साउथ में आ जाओगे तो उरुग्वे, और ये अर्जेंटीना की बॉर्डर भी शेयर होती है ब्राज़ील के साथ में। ब्राज़ील की कैपिटल ब्राज़ीलिया, यहाँ पर आप देख सकते हो, लोकेट कर सकते हो। बाकी रियो डी जेनेरियो एक इंपॉर्टेंट लोकेशन है, वो भी है। इसके अलावा एक सिटी और है फोर्टलेजा, वो भी यहीं पर रियो डी जेनेरियो, हाँ फोर्टलेजा ये रहा, ठीक है। और अमेज़न रिवर वॉल्यूम वाइज अगर वर्ल्ड की लार्जेस्ट रिवर के बारे में पूछा जाए तो आप अमेज़न आंसर दोगे, वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर दोगे तो नाइल रिवर जो कि अफ्रीका में फ्लो होती है, राइट। तो ऐसे में अमेज़न रिवर देखो यहाँ से ट्रेजेक्ट्री ले रही है इस तरीके से, यहाँ से यहाँ से फ्लो होती हुई, और इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं नेग्रो, ठीक है, इधर से देख सकते हो जिंगसू, शिंग शिंगू, ठीक है, फिर अल्टीमेटली ये जा कर के अटलांटिक ओशन में गिर जाती है, ठीक है, अमेज़न रिवर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पोजीशन लोकेशंस थी जिनको हमें देखना था। अब लगे आज सूडान वाला मुद्दा है, वो भी देख लेते हैं। मैंने सेंट्रल अफ्रीकन कंट्री बताया था ना ये, या आप नॉर्थ ईस्ट में थोड़ा लोकेट कर देना इसको, ठीक है। इधर रेड सी के साथ में बॉर्डर शेयर होती है, ये है सूडान, ओके। यहाँ पर आप देख लो इंपॉर्टेंट लोकेशन जो भी है। सबसे ऊपर इजिप्ट के साथ बॉर्डर शेयर होती है, इधर लीबिया के साथ में, इधर चैड आ गया। इसके अलावा अगर देखा जाए तो इधर सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक ये आ गया, इधर साउथ सूडान आ गया, इधर इथियोपिया और एरिट्रिया। एरिट्रिया में भी सिविल वॉर चल रहे हैं, हमने देखा था ना टिग्रे रीजन में, वो पॉइंट हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। इसके अलावा वाइट नाइल जो कि लेक विक्टोरिया से ओरिजिन होती है, ब्लू नाइल जो कि इथियोपिया से, इथियोपियन हाईलैंड से ओरिजिन होती है, अल्टीमेटली सूडान में आकर के नाइल में कन्वर्ट हो जाती है, दोनों मर्ज होकर के, ठीक है। नाइल रिवर की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी देख सकते हो अटबारा, और फिर नाइल रिवर अल्टीमेटली इजिप्ट से होती हुई कायरो के पास में मेडिटेरेनियन सी में गिर जाती है। इधर रेड सी के साथ में भी अपनी कोस्टल लाइन शेयर कर रहा है, ठीक है। इधर रेड सी हिल्स हैं या न्यूबियन डेजर्ट एरिया भी यहाँ पर है। ये कुछ इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन। लीबियन डेजर्ट का एक्सटेंशन भी सूडान में आ जाता है, ठीक है।
इसके अलावा ये दिन दिंदेर नेशनल पार्क की इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मोरो हिल्स देख सकते हो, न्यूबा माउंटेन्स। तो सूडान की बात हम कर रहे थे, ये हो गया। और इसी तरीके से बस मेन मेन चीज़ें यही थी। आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ that is climate target की हम बात करेंगे, क्लाइमेट टारगेट सेट्स और इनका मिसिंग होना। देखो एनुअल क्लाइमेट मीटिंग की बात की जाए तो बातें तो बहुत होती हैं, काम भी ऐसे किया जाता है कि कैसे भी करके क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल किया जा सके, और पिछले दो दशकों से अभी तक देखा जाए तो परिस्थितियां बिगड़ती ही चली जा रही हैं, कंट्रोल में नहीं है, ये हमें जान चुके अच्छे से। कंट्रीज़ ने जो भी टारगेट फिक्स किए, डिसीजन मेकिंग जो भी लिए, उन टारगेट्स को प्रॉपरली ना तो सीरियस लिया गया और ना ही उन पर कोई अचीवमेंट है। ऐसे में जो एनवायरमेंटल कंसर्न्स हैं वो ओवररिडन है। ग्लासगो में मीटिंग होने वाली है और उस मीटिंग में बातचीत को लेकर के फिर से कुछ टारगेट फिक्स किए जाएंगे, तो वो अचीव होंगे कि नहीं, पास से तो यूँ लगता है कि ये भी मिस होने का स्कोप पूरा है। वो एक ग्रेटा थनबर्ग ब्ला ब्ला ब्ला। फिर आ जाओ मिस चांसेस। मिस चांसेस में अगर देखो तो पहले दो दशकों की बात करें, फर्स्ट रियो डी जेनेरियो, अभी हमने मैप पे देख भी लिया ना, वहाँ पर मीटिंग हुई थी 1992 में। तब टारगेट था कि भाई 2000 आते आते 1990 का जो लेवल है उससे भी हम थोड़ा सा और कम कर लेंगे एमिशन को, पर वो अचीव नहीं हुआ। फिर 97 में आपको पता है क्योटो प्रोटोकॉल साइन होता है, उसमें टारगेट ये था कि 2005 तक डेवलप्ड कंट्रीज है वो अपना टारगेट फिक्स करके उस पर काम करना शुरू कर देंगे, पर वो भी नहीं प्रॉपरली आउटकम निकल पाया। फिर बाद में आप देख सकते हो ग्रुप ऑफ 37 रिच कंट्रीज़ ने मिलकर के ये कहा कि क्योटो प्रोटोकॉल जो है वो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज़ के लिए एक कलेक्टिव टारगेट फिक्स किया जा रहा है, जिसमें ये होगा कि 2008 से लेकर 2012 के बीच में एफर्ट्स लगाए जाएंगे, जिससे कि दो उन्नीस सौ नब्बे के टाइम पे जो एमिशन का लेवल था उससे भी पाँच परसेंट कम तक रिडक्शन, मतलब हम टारगेट अचीव कर लेंगे एमिशन को रिड्यूस करके। इसमें आप देख लो यूरोपियन यूनियन, जिसमें मेनली कुछ बड़े कंट्रीज जैसे जर्मनी, यूके, इनको छोड़ दो क्योंकि यूके उस टाइम पे देखो यूरोपियन यूनियन का पार्ट था, तो उस टाइम पर इन कंट्रीज़ ने थोड़ा अचीवमेंट किया, तो ये टारगेट्स जो फिक्स किए थे उन्नीस सौ नब्बे से भी पाँच परसेंट कम लाने वाला, बाकी ये टारगेट्स अचीव नहीं हुए। फिर आ जाओ रशिया की, यूरोप, ईस्टर्न यूरोपियन इकोनॉमीज़ की, जो कि उस टाइम पे आप देखते हो उन्नीस सौ नब्बे में ये वो वाला टाइम था जब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन होता है, तो रशिया और इन कंट्रीज़ के ऊपर ऑब्लिगेशंस थी कि जी हाँ हमें अब यूएसए या डेवलप्ड कंट्री या फिर ये कैपिटलिस्ट कंट्री जो भी कहेंगे वो हमें करना है, क्योंकि हम भी कैपिटलिस्ट बनना चाहते हैं। तो इस चीज़ में यूरोपियन इकोनॉमीज़ को फॉलो करते हुए इन्होंने कह दिया कि चलो ठीक है हम टारगेट अचीव करेंगे एमिशन को, और इन्होंने देखो बहुत हद तक परफॉर्म अच्छा किया, बाईस परसेंट तक अपने एमिशंस को रिड्यूस कर दिया, जबकि टारगेट तो पाँच परसेंट का ही किया था। पर मुद्दा क्या निकल के आ गया, कि सबसे ज़्यादा एमिशन करने वाले जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो बिल्कुल सीरियस नहीं थे। फिर आप देखो वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट के द्वारा जो डेटा रिलीज़ किया गया कि एमिशन पॉइंट ऑफ व्यू से यूएसए 2012 में सबसे ज़्यादा एमिट करने वाला, ग्रीन हाउस गैसेस को एमिट करने वाला कंट्री है 1990 से लेके 2012 तक। उन्होंने कोई रिडक्शन नहीं किया एमिशन में, और ऑस्ट्रेलिया ने भी अपना एमिशन 15% तक राइज और कर दिया, तो ये और मुद्दा आ गया। फिर ग्लोबल एमिशन की बात करें तो 1990 से लेकर 2012 तक कितना राइज हो चुका था, 40% तक राइज हो चुका था, और दो इकोनॉमीज और इंपॉर्टेंटली रोल प्ले करने लग गई थी, इसलिए उनके ऊपर और नजरें गड़ा ली सबने, वो थी चाइना और इंडिया। चाइना ने टेक ओवर कर दिया है यूएसए को। अगर एमिशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि 2007 से बाद में अभी तक देखा जाए तो चाइना सबसे ज़्यादा एमिशन करने वाला कंट्री है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि दो और कंट्रीज़ भी इमर्ज होकर के आते हैं। 1990 का जो चाइना का एमिशन का लेवल था ना, उसके कंपैरिजन में 2007-8 आते आते चाइना 4 गुना तक ज़्यादा एमिशन करने लग गया था, और इंडिया ने भी अपना एमिशन 1990 के कंपैरिजन में 3.4 टाइम्स बढ़ा लिया था। तो पॉइंट क्या है कि नई इकोनॉमीज़ ने बहुत ज़्यादा एमिशन करना शुरू कर दिया। अब चाइना इंडिया ही नहीं, इसके अलावा ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, इंडोनेशिया भी ऐसे कुछ कंट्रीज़ थे जिन्होंने अपनी तरफ से एमिशन को रिड्यूस करने के जो टारगेट्स थे उनके ऊपर अच्छा काम नहीं किया। फिर बात आ जाती है कि 90% तक अभी तक ग्रीन हाउस गैसेस का अगर अक्यूमुलेशन देखें तो उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग लगातार होती चली जाई है। अब इसमें देखो मुद्दा तो ये था कि डेवलप्ड कंट्रीज़ ने, सो कॉल्ड रिच कंट्रीज़ जिन्होंने इंडस्ट्रियलाइजेशन का बहुत फ़ायदा उठाया और पिछले 150 सालों में इन्होंने बहुत ज़्यादा एमिशन किया, तो इनकी जिम्मेदारी ज़्यादा बनती है। तो ऐसे में इंडिया और चाइना को तो पहले इन इतना फोकस में नहीं था, क्योंकि नाइनटीन एटीज़ नाइन्टीज़ में इंडिया चाइना इतनी बड़ी इकोनॉमीज़ नहीं हुआ करती थी। तो इन कंट्रीज़ ने यह कह दिया कि भाई डेवलप्ड कंट्रीज़ की जिम्मेदारी ज़्यादा है तो आप लोग पहले काम करो। पर धीरे धीरे टाइम बीतता है और इंडिया चाइना धीरे धीरे वर्ल्ड प्लेटफॉर्म पे आने लग गए। तब जाकर के दिमाग ये लगाना शुरू किया कि जी इन डेवलपिंग कंट्रीज़ को भी कुछ ना कुछ जिम्मेदारी देनी चाहिए। तब फिर मुद्दा निकल के आता है common but differentiated responsibility and respective capability. That means कि भाई हमें टारगेट तो सबको ये है कि ग्लोबली जो क्लाइमेट चेंज आ रहा है उसको कंट्रोल करना है, that is common. Differentiated responsibility का मतलब क्या हो गया कि भाई सबसे ज़्यादा एमिशन डेवलप्ड कंट्रीज ने किया है तो उनकी जिम्मेदारी ज़्यादा है, वो अपने एमिशन कट ज़्यादा करेंगे, और डेवलपिंग कंट्रीज जैसे चाइना, इंडिया, इन लोगों ने अभी प्रोग्रेस गेन करनी शुरू की है तो इनके ऊपर जिम्मेदारी कम होगी। और रिस्पेक्टिव कैपेबिलिटी मतलब अपनी क्षमता के हिसाब से एमिशन को रिड्यूस करो। तो ये प्रिंसिपल पे काम करना शुरू कर दिया। तो इसमें डेवलपिंग कंट्रीज को भी मौका मिल गया कि हाँ जी, मौका मिल गया कि हाँ जी हमें technological efforts, technological support provide करो, और साथ में डेवलप्ड कंट्रीज़ को भी रिलीफ मिल गई, चलो ठीक है इनको भी अब थोड़ा कह सकेंगे। फिर टाइम बीतता है, हिस्टोरिकल एमिशंस राइज होते चले जाते हैं। फिर मुद्दे पे आ जाता है कि भाई ये डेवलपिंग कंट्रीज़ तो हमसे भी ज़्यादा एमिशन करने लग गए हैं। फिर आपको पता ही है 2015 में कोपेनहेगन, 2015 क्या, फिर ये जो कोपेनहेगन वाला जो कॉप फिफ्टीन होता है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, उसमें ही फाइनल किया जाता है कि जी चलो ठीक है सौ बिलियन डॉलर का हम हेल्प कर देंगे, जो बड़े कंट्रीज़ थे इन्होंने कह दिया था ना, पर वही चीज़ है कि वो अभी तक भी आ नहीं पाया। इवन ये कहा जाता है कि जी हमने जो कमिटमेंट लिया था ना सौ बिलियन डॉलर का, जो न्यू और इमर्जिंग इकोनॉमीज़ हैं उनको देने के लिए कि हाँ जी आप एमिशन रिड्यूस करोगे तो हम आपको सपोर्ट देंगे, जैसे कि कोई टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफ़र करना है, ये सारी चीज़ें, तो सौ बिलियन डॉलर बोला हमें देने की ज़रूरत कहाँ है, ऑलरेडी हम बहुत सारे तरीकों से हेल्प कर रहे हैं, ये बात कह करके यू टर्न ले लिया। ठीक है, क्योटो प्रोटोकॉल था उसको अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं किया, पेरिस Climate Change Agreement है वो इंप्लीमेंटेशन में है पर रूल्स उसके फाइनल नहीं हो रहे हैं। तो मुद्दे बहुत सारे हैं, टारगेट बहुत सारे फिक्स किए हैं पर अचीव कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है ना, तो ये है पूरा मुद्दा जो हम ऑलरेडी जानते भी हैं, रिवीजन मात्र मान लो कुछ एक दो पॉइंट एडिशनल मिल गए तो बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं हम। फिर नेक्स्ट आर्टिकल है क्वीन ह्यो वैंग ओ, ये कोरिया, साउथ कोरिया की क्वीन रह चुकी, मतलब कोरिया की क्वीन रह चुकी है, और इनका अयोध्या से क्या रिलेशन है थोड़ा वो जानते हैं। एक स्टैम्प भी रिलीज़ किया गया था क्वीन को कमेमोरेट करते हुए। बेसिकली अगर इनका रिलेशन देखा, अभी क्यों न्यूज़ में है थोड़ा वो जाने, तो देखो अयोध्या आपको पता है सरयू शारदा रिवर इसके किनारे पे बसा हुआ है, वहीं पर एक स्पेस क्रिएट किया जा रहा है जहाँ पर राम कथा पार्क बनाया जा रहा है, मोस्टली नोन राम कथा पार्क नाम से जाना जान जाता है ना। वहाँ पर क्वीन हो वोंग ओक के नाम से एक मेमोरियल पार्क भी स्टैब्लिश किया जा रहा है। तो सवाल यह है क्वीन तो कोरिया की है और इंडिया में ऐसा क्यों? तो मुद्दा आ जाता है यहाँ पर, वो ये कि क्वीन जब 16 साल की थी तब ये अपने घर से निकल गई थी और कोरिया के ट्रैवल पे गई थी और वहीं सेटल हो गई थी और वहीं पे इन्होंने शादी कर ली। अब ये क्वीन थी कहाँ की? ये प्रिंसेस हुआ करती थी सूरी रत्ना ऑफ अयोध्या। ठीक है, ये सूरी रत्ना ऑफ अयोध्या की प्रिंसेस थी और इनके पिताजी का नाम था किंग पद्म पद्मासेन और माताजी का नाम था इंदुमती। ठीक है, जो कि आज के टाइम पे अगर देखो तो आप मान लो यूपी से उड़ीसा तक का रीजन है ना, उसको कंसिडर किया जाता है। और ये टाइम है 48 BC, that means before Christ के टाइम की बात कर रहे हैं हम। तो ऐसे में फिर ये आ, साउथ कोरिया चली जाती हैं, तो ऐसे में इनका रिलेशन सीधा हुआ कि नहीं अयोध्या से, बस वही पॉइंट है। ठीक है, तो क्वेश्चन बन सकता है जी कि रिसेंटली कहाँ की क्वीन के नाम पर एक पार्क डेडिकेट किया गया है अयोध्या में, तो आप बता सकते हो फॉर्मर मतलब एंशिएंट टाइम पे क्वीन रह चुकी हैं कोरिया की, उन्हीं के नाम पे। ओके, आगे चलते हैं। इकोनॉमी पेज पे एक न्यूज़ है, न्यूज़ तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है पर ये जो बॉडी है ना इसके बारे में आपको पढ़ना है। NPPA, national pharmaceutical and pricing authority, ठीक है ना, इन्होंने ये कहा है कि एंटी डायबिटिक ड्रग है ना, उनकी प्राइसेस को फिक्स करने की बात की गई है। बारह ऐसी antibiotic drugs, anti diabetic drugs, तो नप्पा के बारे में आप जरूर पढ़ोगे, ठीक है, ठीक है। National pharmaceutical and pricing, pharmaceutical pricing authority कौन सी मिनिस्ट्री में आती है, वो सारी UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से आप डिटेल देखोगे। इसके आगे फ्रंट पेज पे न्यूज़ है दिशा रावी, जो टूल किट केस था जिसमें दिशा रावी को अरेस्ट भी किया गया था, फिर इनको बेल पे भी छोड़ा गया था। तो इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यू है, पर वही चीज़ है कि अभी तक कोई आउटकम प्रॉपर नहीं निकल पा रहा है। बेसिकली इन्होंने टूल किट, टूल किट का मतलब एक गाइडलाइन थी जो कि इनको तो मिली थी ग्रेटा थनबर्ग जो कि क्लाइमेट एक्टिविस्ट है उनसे, और फिर उसमें कुछ एडिटिंग की थी, ऐसा इनके ऊपर एलिगेशन था कि भाई आपका वहाँ पर इन्वॉल्वमेंट था जिसके चलते आपने एडिटिंग करके और फिर बाद में उसको रिलीज़ किया था पब्लिक डोमेन में। तो उसमें क्या था कि कुछ ऐसी गाइडलाइंस थी, ऐसे रूल, रूल क्या कह सकते हैं, कंडक्ट करने के लिए कुछ ऐसा मुद्दा था कि एक कह सकते हैं ना स्टेप्स दी हुई थी कि किस तरीके से एक फार्मर्स का जो एक वो प्रोटेस्ट चल रहा है उसको एक वायलेंस में कन्वर्ट कैसे किया जाए। तो ऐसा कुछ इंटीग्रेट कर दिया गया था कि दिशा रावी ने जो ग्रेटा थनबर्ग जो कि स्वीडिश क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं उनसे ये टूल किट मांगा। टूल किट क्या था, एक तरीके की पीडीएफ फाइल थी जिसके अंदर पूरी डिटेल थी जी कि हाँ क्या क्या कदम उठा सकते हो, पहले ये होगा फिर ये होगा, एक प्लान्ड मैनर में प्रोटेस्ट को ऑर्गेनाइज करना इन शॉर्ट, ठीक है, उसी को टूल किट बोल दिया गया था। अब आप मानो कि उस टूल किट का इंटीग्रेशन हो गया था 26 जनवरी को जो वायलेंस आउटब्रेक हुआ था ना, आपको पता होगा ट्रैक्टर रैली हुई थी बहुत सारे फार्मर्स ने लाल किले के पास में, ठीक है, तो उससे इंटीग्रेट करके फिर बाद में जेल में डाल दिया था। फिर देखो मुद्दा ये था कि ये जो रिवील हुई थी ना ये टूल किट, ये गूगल और जूम पे हुई थी, और इन दोनों से जब क्वेश्चन पूछा गया ऑफिशियल्स के द्वारा इन्वेस्टिगेशन के टाइम पे तो कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। तो इस मुद्दे को लेकर के ये वापस से हाईलाइट हुई है बात, ठीक है। इसके आगे आईपीएल वाला मुद्दा हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं। लखनऊ और अहमदाबाद की दो नई टीम्स उतरने वाली है ही, इसमें फाइनल बिडिंग हो चुकी है। हाईएस्ट बिडिंग जो गई है लखनऊ के लिए तो 7090 करोड़ रुपए तक की गई है, और जबकि आप देख सकते हो इधर अहमदाबाद के लिए गई है 5625 करोड़ रुपए तक। अच्छा, इसमें आप देख सकते हो कि ये जो अहमदाबाद वाला जो इन्वेस्टमेंट है ना, उसमें सीवीसी कैपिटल पार्टनर्स इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो कि आप मान के चलो वर्ल्ड के टॉप स्पोर्ट्स में इन्वेस्ट करने वाले हैं, जैसे फुटबॉल में इनमें भी इन, इन्होंने इन्वेस्ट कर रखा है पैसा अपना, ठीक है। तो ऐसे में 10 टीम हो जाएंगी, ठीक है, और 8 टीम टोटल 60 मैचेस अभी है। अब 10 टीमों के लिए 74 मैचेस का फॉर्मेट हो जाएगा, 74 मैचेस का, ठीक है। अब देखने वाली बात है कि कब क्या फाइनलाइज हो जाता है, फिर उसके हिसाब से नेक्स्ट सीजन में 10 टीम उतरने का पूरा स्कोप हो ही गया। तो क्वेश्चन का आंसर क्या होगा जी, लखनऊ और अहमदाबाद की दो नई टीमें, ठीक है। इसके आगे इसी में एक थोड़ा सा और कि लखनऊ वाली जो टीम है वो कौन ले, उसकी हाईएस्ट बिडिंग लगाई है the Sanjeev Goenka led RPSG group, ठीक है ना। और दूसरी तरफ आप देख सकते हो कि प्राइवेट इक्विटी, ये बताई दिया मैंने अहमदाबाद वाला में, ये Irelia company PTE limited, private limited ही है, सीवीसी कैपिटल पार्टनर। तो ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सी कंपनी ने किस में इन्वेस्ट करने की बात की है, तो ये थोड़ा आप ध्यान रखें। आगे चलते हैं हम।
अब आपके लिए टास्क एक और ऐड हो रही है, वो ये कि आसियान कंट्रीज़ के बारे में एक बार ढंग से पढ़ोगे इस ग्रुप के बारे में। दूसरा East Asia summit, sixteenth East Asia summit में भी पार्टिसिपेट करेंगे prime minister Narendra Modi twenty seventh of October को, मतलब कल ही वर्चुअली, और ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर को आसियान, आसियान इंडिया समिट होगी। आसियान के दस कंट्रीज और प्लस में इंडिया पार्टिसिपेट करेंगे। तो इन दोनों के बारे में आप ज़रूर से पढ़ोगे, ठीक है। तो क्वेश्चन बन सकता है आसियान ग्रुपिंग और उसके बारे में ईस्ट, इसके अलावा ईस्ट एशिया समिट। आगे चलें, नेक्स्ट है दादा साहब फाल्के अवार्ड के लिए। देखो vice president M Venkaiah Naidu ji ने साउथ इंडियन स्टार रजनीकांत को प्रेस्टिजियस दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया है और ये sixty seventh national Filmfare film award था, उसमें दिया गया। और साथ में आप देख सकते हो रजनीकांत के सन इन लॉ धनुष और साथ में मनोज वाजपेयी, इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है और कंगना रानौत को बेस्ट एक्ट्रेस का। तो ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से नोट कर लो, ठीक है। वैसे तो लिस्ट देखो दो हज़ार उन्नीस में रिलीज मूवीज़ के बेसिस पे है, पर होना तो ये दो हज़ार बीस में था, पर वही कोविड की वजह से आपको पता है सेरेमनी डिले हो गई, ठीक है। इसके अलावा अगर देखा जाए धनुष को जो बेस्ट फिल्म बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है वो उनकी परफॉर्मेंस आई है असुरान, ठीक है, उस मूवी के बेसिस पे। और मनोज वाजपेयी को जो बेस्ट अवार्ड मिला है, बेस्ट एक्टर का अवार्ड, वो है भोसले रिवर के बेसिस, बो, भोसले मूवी के बेसिस पे। और कंगना रानौत को जो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है वो दो मूवीज़ के बेसिस पे, एक तो मणिकर्णिका और एक पंगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखें, बड़ी इंपॉर्टेंट है। इसके आगे, इसके अलावा बेस्ट फिल्म का अवार्ड यहाँ पर आप देख सकते हो, मलयालम मूवी है मराक्कर अरा अराबिका दालिनते सिम्हम, ठीक है। तो इसको बेस्ट मूवी का अवार्ड मिला है, डायरेक्टर हैं इसके प्रियदर्शन। इसके अलावा बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है संजय पूरण सिंह चौहान को, और उन्होंने हिंदी मूवी को डायरेक्ट किया जिसका नाम है बत्तार हुरैन, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, ये लास्ट वाला पोर्शन और ये इधर वाला पोर्शन, ये आप देख सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं हम। सूडान वाली न्यूज़ हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं, मैप भी हमने देख लिया सूडान का पहले ही। अब आ जाओ ग्रीन हाउस गैसेस के लेवल की बात करें तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू एम ओ जो कि यूएन की एजेंसी है, उसके द्वारा ये रिलीज़ किया गया है कि ग्रीन हाउस गैसेस का जो लेवल है वो हाईएस्ट लेवल पे है और वर्ल्ड जो है स्ट्रगल कर रहा है कैसे भी करके क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करने में, ठीक है ना। तो अभी जो लेवल है ना कार्बन डाइऑक्साइड का, दो हज़ार बीस का डेटा रिलीज हुआ है ये कि four thirteen point two part per million हो चुका है कार्बन डाइऑक्साइड का जो कंसंट्रेशन है एटमॉस्फेयर में। तो ये अपने आप में कह सकते हैं ना कि जितनी एवरेज रेट है उससे भी ज़्यादा है, मतलब जितना एक्सपेक्टेड था, जितना हमने टारगेट किया था उससे ज़्यादा। दूसरा, कोविड नाइन्टीन की वजह से थोड़ा बहुत डिपिंग आई थी, कि हाँ थोड़ी कम ग्रीन हाउस गैसेस एमिट हो, पर वही चीज़ है, कुछ कंट्रोल नहीं है। 2015 का पेरिस Climate Change Agreement 1.5 degree Celsius का टारगेट हम करके चल ही रहे हैं कि प्री इंडस्ट्रियल एरा के टाइम पे जो टेम्परेचर एवरेज था उससे डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर राइज ना हो। अब कॉप 26 होने वाला है, हमें पता ही है, तो उसमें देखते हैं क्या आउटकम आएगा। प्रेशर है कंट्रीज़ पे, पर वही चीज़ें, बातें बातें केवल बातें। इसके आगे अगर देखें, ग्लासगो में जो मीटिंग होगी उसमें टारगेट ये होगा कि पेरिस क्लाइमेट चेंज के लिए फाइनल टच दिया जाए, गाइडलाइंस फिक्स कर दी जाए, क्लाइमेट टॉक को एक इम्प्लीमेंटेशन में लिया जाए, और साथ में ये है कि लास्ट चांस है कि वर्ल्ड कम्युनिटी साथ में आकर के 1.5 से 2 डिग्री सेल्सियस का जो हमने कमिटमेंट लिया हुआ है कि प्री इंडस्ट्रियल एरा के कंपैरिजन में डेढ़ से दो डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर राइज नहीं होने देंगे, वो अचीव कर सकते हैं। इसके अलावा सऊदी अरब ने भी अपनी तरफ से पिछले वेंसडे को हमने न्यूज़ भी देख ली थी ना कि नेट जीरो का टारगेट फिक्स किया है कि 2060 आते आते हम नेट जीरो अचीव कर लेंगे। यूएसए का 2050 का टारगेट है, ये भी हमने देख लिया। और दूसरा हमें पता ही है क्लाइमेट चेंज अगर ऐसे ही होता रहा तो इसका इम्पैक्ट लाइवलीहुड पे भी होगा और फ्यूचर में जो हमारी जनरेशन्स आएंगी उनको बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा और ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम के लिए भी चैलेंजेस होते रहेंगे। जर्मन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि चांसलर एंजेला मर्केल ये पार्टिसिपेट करने जाएंगी ग्लासगो में, ठीक है। तो ये है कुछ मुद्दे जिनको देख लेंगे। होस्ट आपको पता ही है कौन करेगा इस समिट को, यूके के prime minister Boris Johnson. Okay, तो ये कुछ मुद्दे थे जिनको हमें देखना था डिटेल में। और अब स्पोर्ट्स पेज पे चलते हैं। ये हमने देख ही लिया था कि आईपीएल में वर्ल्ड के लीडिंग स्पोर्ट्स इन्वेस्टर्स हैं वो भी अब अट्रैक्ट हो चुके हैं। अहमदाबाद की टीम में उन्होंने इन्वेस्ट करने की अपनी फाइनल बिडिंग दे दी है। इसके अलावा आप देख सकते हो आईसीसी ने अपनी तरफ से टीम्स को ये कहा है कि आप take a knee, that means आप अपने घुटनों पर झुक करके आप ट्रिब्यूट दे सकते हो रेसिज्म को ख़त्म करने के लिए, कि बोले स्किन के कलर के बेसिस पे जो डिस्क्रिमिनेशन होता है उसको ख़त्म करने के लिए आईसीसी की तरफ से ये एक पहल की गई है। इसमें आप देख सकते हो इंडियन टीम ने भी किया था, पाकिस्तान और इंडिया का जो मैच स्टार्ट हुआ था उसके पहले, उसके अलावा साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ था उसमें भी ऐसा ही कुछ देखने को मिला दोनों टीमों की तरफ से, ठीक है। बाकी तो देखो मोहम्मद शमी के ऊपर रिलीजन को लेकर के बहुत सारे अटैक किए गए, ठीक है, कि पाकिस्तान के खिलाफ इसने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, बहुत सारी चीज़ें। तो ऐसे में इंडिया में अभी भी देखो मुश्किलें तो हैं, देखो बहुत ज़्यादा अभी सिचुएशन है। एक टाइम वो भी था, वक्त वक्त का फेर है, खैर कुछ कह नहीं सकते। पॉइंट अभी इतना सही है कि फिर जो हमारे फॉर्मर फॉर्मर प्लेयर्स हैं, लेजेंड्स हैं, सचिन, सहवाग, इन्होंने फिर बिल्कुल जो भी शमी को जो अब्यूज़ कर रहे थे उनको अटैक किया कि बोला आप लोग ये क्या कर रहे हो, वहाँ पर रिलीजन नहीं होता, रिलीजन सिर्फ एक है गेम इन लोगों के लिए और कुछ नहीं है।
ठीक है, बस इतना ही था मेन। तो इंडिया के लिए बोला जा रहा है कि फिर से जो अब अगर देखा जाए ना पास्ट, पिछले कुछ महीनों सालों की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया में 36 पे ऑल आउट होकर के सीरीज जीत के आई। न्यू, इंग्लैंड के अंदर एक मैच हारा, उसके बाद में ढंग से अपनी रिकवरी की। तो वो सारी चीज़ें हम ऑलरेडी देख चुके हैं, राइट। तो देखो इस डिस्कशन में जो भी चीज़ें हैं वो देख ली हमने। पेपर आपको सुबह मिल ही जाएगा। Thank you very much for watching this video.